Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में boatneck blouse की कटिंग करेंगे। बैक में boatneck रहेगा और फ्रंट में हमारी कटोरी का ब्लाउज रहेगा फ्रेंड्स, डीप नेक पे। और ये जो हमारा boatneck का गला है फ्रेंड्स, ये बहुत पहले भी लोग पसंद करते हैं, अभी भी पसंद किया जा रहा है क्योंकि ये मटका शेप में आता है। और साथ में देखिए डिजाइनर स्लीव भी बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने अस्सी सेंटीमीटर की लाइनिंग ली है और ये हमारे साड़ी के ब्लाउज का पीस है फ्रेंड्स। सबसे पहले हम लोग अपनी लाइनिंग पे ही कटिंग करेंगे। तो देखिए लाइनिंग को डबल फोल्ड करके पहले इस तरह से रख लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एक लाइन मार्क करके हमने कपड़े को सीधा कर लेना है। ब्लाउज की टोटल लेंथ चौदह इंच की है। एक इंच मार्जिन का प्लस करके पंद्रह इंच लेना है। आपकी जितनी भी लेंथ हो आप अपने अकॉर्डिंग रखिएगा फ्रेंड्स, एक इंच मार्जिन प्लस करके। देखिए लाइन को हम ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, गले की लेंथ जो हमारी है यहाँ पे ग्यारह इंच की है। तो यहाँ पे गला भले ही ग्यारह इंच का है फ्रेंड्स, लेकिन इसी ग्यारह इंच गले के अकॉर्डिंग अपना आर्म होल शोल्डर नहीं लेंगे क्योंकि ये boatneck पे रहेगा। तो boatneck का गला फ्रेंड तीन साढ़े तीन इंच रहता है, एक छोटा गला रहता है, इसके बाद और दूसरा गला बनता है। तो हम उस गले के अकॉर्डिंग इसका शोल्डर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने शोल्डर छः इंच का लिया है क्योंकि फ्रंट में डीप नेक रहेगा। अगर फ्रंट का भी बोट हो, नेक होता तो हमने साढ़े छः इंच लेना होता फ्रेंड्स। तो हमने देखिए आर्म होल भी छः इंच ले लेना है। ये आर्म होल आप अपने स्लीव राउंड के अकॉर्डिंग लीजिएगा, स्लीव राउंड के अकॉर्डिंग ही हमारा आर्म होल परफेक्ट आता है। और चेस्ट का चौथाई लेंगे फ्रेंड्स, साढ़े आठ चेस्ट है हमने, देखिए साढ़े आठ पे एक मार्क लगा लेना है। दो इंच का मार्जिन लेना है, चौंतीस चेस्ट है उसका चौथाई हमने लिया साढ़े आठ इंच। अब देखिए एक इंच पे हम गोलाई देंगे फ्रेंड्स। तो हम ये वाली गोलाई एक इंच पे देते हैं जब हम boatneck बनाते हैं तो। और यहाँ पे देखिए कमर का चौथाई लेंगे, कमर सत्ताईस है तो हमने देखिए पौने सात इंच लेना है, six point seven five inch. एक इंच टक्स का लेंगे और दो इंच मार्जिन का लेके इस तरह से कटिंग और फिटिंग की लाइन को मार्क कर लेना है। katori blouse में हमेशा कटिंग फिटिंग दोनों की लाइन मार्क करते हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पे देखिए गले की चौड़ाई हमने तीन इंच रखनी है, लंबाई हमारी बारह इंच के लगभग है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए हमने लंबा गले की लंबाई बारह इंच रखी है और एक गला साढ़े तीन इंच में मार्क करेंगे क्योंकि ये boatneck का है। boatneck पे दो गला बनता है, एक तीन साढ़े तीन इंच तक बनाते हैं फ्रेंड्स। और इसके बाद आप गले के लेंथ चाहे जितना बढ़ाइए, लेकिन आपको अपना शोल्डर आर्म होल इसी गले के अकॉर्डिंग लेना होगा जो छोटा वाला गला है। नीचे की साइड देखिए हमने ब्रॉडनेस चार इंच की रखनी है। ये गले की ब्रॉडनेस आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस टाइप का गला हम बहुत पहले भी पसंद किया जाता था, अभी भी पसंद किया जा रहा है। ये गला आपको डीप नेक में भी अच्छा लगता है और boatneck में भी अच्छा। आप किसी भी ब्लाउज में इस टाइप से गले को बनाइए, चाहे boatneck का हो या डीप नेक का, तो इसे सब लोग बहुत पसंद करते हैं। और शोल्डर को देखिए यहाँ पे हमने हाफ इंच डाउन करना है।
यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जो हम हाफ़ इंच ऊपर की साइड उठाते हैं, इसमें नहीं उठाएँगे कि ये boatneck का ब्लाउज है। boatneck का ब्लाउज खुद ही अपनी ओर खींचा रहता है अंदर की साइड, तो यहाँ पे आर्म होल पे सल नहीं आता है। आप चाहे तो यहाँ पे हाफ़ इंच का मार्जिन मार्क लगा सकते हैं, जैसे आप डीप नेक पे लगाते हैं, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा फ्रेंड्स। तो देखिए हमने यहाँ पे अपने बैक पार्ट की कटिंग कर ली है, अभी शोल्डर डाउन को कट नहीं किया है, तैयार पे कट लगा लेंगे फ्रेंड्स। अब यहाँ पे देखिए अपने फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो इसके लिए देखिए हमने बैक पार्ट को स्टिच रख के उतार लेना है और यहाँ पे देखिए गले की साइड दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे, ये देखिए, और एक इंच लेंथ भी एक्स्ट्रा बढ़ाएंगे फ्रेंड्स। डायरेक्ट कपड़े पे हम इस ब्लाउज की कटिंग करेंगे। इस तरह से कटिंग आप किसी भी साइज़ पे कर सकते हैं फ्रेंड्स, तो आपका ब्लाउज एकदम परफेक्ट आएगा। तो देखिए हमने एक इंच लेंथ बढ़ाई है और दो इंच आगे की साइड ले, ले लेना है। इसके बाद हम अपने बैक पार्ट के अकॉर्डिंग कट कर देंगे। तो देखिए हम जैसा हमारा बैक पार्ट है सेम उस तरह से कट कर लिया है, एक इंच लंबाई बढ़ा के और आगे की साइड दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेके, ये देखिए मार्क उतार लेंगे। और अब देखिए फ्रेंड्स अपने बैक पार्ट को हटा लेंगे और इसमें जो पार्ट हमने कट नहीं किया था सबको कट कर लेते हैं, गला कट कर लेंगे। ये देखिए जब हाफ इंच शोल्डर डाउन किया था इसे हमने दोनों साथ में ही कट कर लिया है। तो देखिए यहाँ पे हमारा बैक पार्ट कट होके कंप्लीट हो गया है। ये देखिए ऊपर की साइड हमने हाफ इंच की पट्टी छोड़ दी ताकि सिलाई करने में आसानी रहे। अब यहाँ पे देखिए अपने फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे फ्रेंड्स। तो सबसे पहले क्या करना है कि आर्म होल पे हम गहराई दे देंगे। तो शोल्डर आर्म होल को इस तरह से नाप करके सीधी लाइन मार्क कर लेनी है ताकि हमारी लाइन एकदम परफेक्ट आए। ये देखिए यहाँ से भी हम एक लाइन मार्क कर लेंगे ताकि सीधा लाइन बने हमारा। और ये boatneck का ब्लाउज है फ्रेंड्स, इसलिए हमने शोल्डर ज़्यादा लिया है। तो जो गहराई देंगे हाफ इंच या पौना इंच हम अंदर की साइड लेके गहराई देते हैं। तो चौंतीस चेस्ट का ब्लाउज है फ्रेंड्स, हमने हाफ इंच ही अंदर साइड लिया है। और अब देखिए इस तरह से करके हमने गहराई दे देनी है। ये देखिए अब यहाँ देखिए अपने ब्लाउज के गले की लेंथ लेंगे जो साढ़े छः इंच है फ्रेंड्स, टक्स की लेंथ लेंगे। टक्स की लेंथ चेस्ट का चौथाई प्लस एक इंच लेते हैं, तो इसके अकॉर्डिंग हमारा साढ़े नौ इंच पे आएगा। लेकिन हम इसमें दस इंच पे टक्स लेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि boatneck का ब्लाउज है खींचता है अपनी साइड। और बेल्ट का जो हमारा मेजरमेंट है वो टक्स से दो इंच नीचे आता है, तो टक्स हमने दस इंच पे लगाया है तो बेल्ट को बारह इंच पे लगाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स साढ़े नौ इंच पे टक्स आ रही थी तो हाफ इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है। साढ़े ग्यारह इंच पे बेल्ट आ रही थी, इसमें भी हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया है। डीप नेक के अकॉर्डिंग इसमें हाफ इंच हम एक्स्ट्रा लेके मार्क करेंगे। तो दस पे हमने टक्स लाइन को मार्क किया और बारह इंच पे हमने बेल्ट की लाइन को मार्क कर लिया फ्रेंड्स। और देखिए हमारे गले की लाइन है, गले की चौड़ाई देखिए नीचे की साइड में हमने तीन इंच ही रख लेनी है।
ये देखिए, और एक बॉक्स बना लेंगे फ्रेंड्स। अब देखिए गले की जो गोलाई देंगे डेढ़ इंच ऊपर देंगे। डेढ़ इंच ऊपर देने पे फ्रेंड्स हाफ इंच इसमें हम मार्जिन ले लेंगे तो हमारा गला गला जो है एक इंच ही ऊपर आएगा। अब देखिए बेल्ट की लाइन पे पौना एक इंच फ्रेंड्स, एक इंच पूरा नहीं लेंगे, पौना इंच लेंगे और चेस्ट का दसवां लेंगे यहाँ पे। और इस तरह देखिए हमने बेल्ट का शेप दे देना है। अब देखिए नीचे की साइड कमर की फिटिंग लगाएंगे तो कमर यहाँ पे हमारी सत्ताईस है, उसका चौथाई लेंगे, पौने सात inch, six point seven five inch, दो इंच का मार्जिन रखेंगे। मार्जिन आपने जितना अपने पार्ट में रखा उसी के अकॉर्डिंग रखिएगा फ्रेंड। और इस तरह देखिए फिटिंग की लाइन को हमने मिला लेना है, ये कटिंग की लाइन है, फिर दो इंच अंदर फिटिंग की लाइन आएगी। और अब देखिए अपनी कटोरी की मार्किंग करेंगे, जितना हमारा पूरा पार्ट है इसका सेंटर निकालेंगे, आगे का दो इंच छोड़ करके। अब एक इंच एक्स्ट्रा और लेंगे, ये हमारा मार्जिन हो जाएगा। इसी पे हमने एक लाइन खड़ी मार्क कर लेनी है। ये देखिए इसे हम बेल्ट तक मिलाएंगे। देखिए आर्म होल के पास इस तरह से ढाई इंच पे हम शेप लगाएंगे, एक लाइन मार्क करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमने कटोरी का शेप देना है। देखिए यहाँ से हम इस तरह से ले आते हुए परफेक्ट तरीके से कटोरी का शेप देंगे। चाहे आपके आर्म होल के पास जो ढाई इंच आपने लिया थोड़ा कम ही हो जाए तो क्या, लेकिन कटोरी का शेप अच्छे से आना चाहिए। ये देखिए तो यहाँ पे हमने कटोरी का शेप दे दिया है। अब हाफ इंच जो मार्क कर रहे हैं फ्रेंड्स, ये हमारा मार्जिन हो जाएगा। ये कटोरी का मार्जिन नहीं है, ये हमारे साइड के पार्ट का मार्जिन है। अब इस साइड देखिए एक इंच, इस साइड भी हमने एक इंच एक्स्ट्रा लेना है। जैसे हमने उस साइड एक इंच एक्स्ट्रा लिया था, इस तरह से हमने इस साइड भी लेना है। ये हमारी कटोरी का मार्जिन बनेगा। ये देखिए हाफ इंच हुक्काई का भी मार्जिन रखेंगे फ्रेंड्स इसमें। तो आप कटोरी को बहुत ही ध्यान से समझिएगा फ्रेंड्स। इस तरह से कटोरी कट करेंगे तो परफेक्ट आपकी कटोरी आएगी और आप katori blouse आसानी से बना सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है फ्रेंड्स ये, हमने आपको बहुत ही आसान तरीके से बनाने की कोशिश, बताने की कोशिश की है फ्रेंड्स। तो बेल्ट के पास देखिए हमने हाफ इंच हुकाई का नहीं लिया था, बेल्ट में भी हमने हाफ इंच ले लेना है। अब मार्किंग के अकॉर्डिंग कटिंग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स बेल्ट को हम अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे देख लेते हैं फ्रेंड्स, बैक पार्ट में हमने हाफ इंच कमर के पास नहीं उठाया था, तो हम इस सामने वाले पार्ट में भी नहीं उठाएंगे। तो हमें दोनों जगह से नहीं उठाना है फ्रेंड, अगर उठाना है तो दोनों जगह से उठाना है और नहीं उठाना है तो एक भी पार्ट में नहीं उठाना है, नहीं तो हमारा पार्ट छोटा बड़ा हो सकता है। ये देखिए दो इंच का हमें मार्जिन ये भी लगा लेते हैं, ये मेरा फिटिंग का मार्जिन है, ये फिटिंग की लाइन है फ्रेंड, और कटिंग की लाइन को हमने मार्क पहले ही कर लिया था। तो हमारे हमारा बेल्ट परफेक्ट कट हो गया है। देखिए अब यहाँ से अपने साइड वाले पार्ट को भी अलग कर लेंगे। यहाँ पे जो हमने मार्जिन लिया था इस मार्जिन से ही इसको कट करेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए पहला वाला मार्क जो हमने लगाया था उसे नहीं कट करेंगे। हाफ इंच का मार्जिन लेने के बाद जो हमने मार्क लगाया था इसी पार्ट पे कटोरी को कट कर लेंगे, तो हमारा साइड वाला पार्ट परफेक्ट हो जाएगा। और ये देखिए जो हमने तिरछी मार्किंग हमारी बेल्ट में लगाते समय आई थी उसको भी कट कर लेंगे। आर्म होल को, आर्म होल की गहराई को कट कर लेंगे।
इस तरह से साइड का पार्ट भी कट हो गया है। अब अपनी कटोरी की मार्किंग की कटिंग करेंगे। तो यहाँ से देखिए ये हम इसे कट करके अलग कर लेते हैं। अब कटोरी की मार्किंग करेंगे फ्रेंड्स। तो ये देखिए हमारी टक्स की लाइन है, इसे डार्क कर लेंगे। अब इसका सेंटर लेंगे फ्रेंड्स, ये देखिए। तो यहाँ पे हमने सेंटर निकाल लिया है। अब इसी सेंटर से एक इंच नीचे मार्क लगाएंगे और इसको देखिए इस तरह से इसमें ला के मिलाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस साइड आप हाफ इंच ऊपर भी उठा सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपकी हुकाई की पट्टी लंबी नहीं होगी और कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा फ्रेंड्स, ब्लाउज की फिटिंग में या कटोरी में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इस तरह से आप कट करेंगे हाफ इंच ऊपर लेते हुए। अब देखिए कटोरी को हमने सेंटर से फोल्ड कर दिया और कट लगा लिया है। तो हमने देखिए फ्रंट पार्ट का तीन पार्ट कट कर लिया है, अब कटोरी का एक पार्ट बचा है, तो अब इसको भी कट कर लेंगे फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे हमने अलग से कपड़ा ले लेना है, हाफ इंच का एक मार्क लगा लेना है, ये हमारा मार्जिन रहेगा। अब देखिए कटोरी से जो एक ये वाली पट्टी निकली है फ्रेंड्स, इसे को इस तरह से रखेंगे। ऊपर की साइड इस पट्टी से हमने देखिए यहाँ से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा और लेना है। ये डेढ़ इंच एक्स्ट्रा हम क्यों लेते हैं अभी आपको समझ में आ जाएगा फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरह से करके हमने नाप लेना है, चार इंच की पट्टी हम मार्क कर लेंगे। तो ये हमारा हमने चार इंच की पट्टी को मार्क करके कट कर लिया है। अब देखिए इस पार्ट को यहाँ से हटा देंगे फ्रेंड। तो जितना हमारा कपड़ा ये आया है इसका सेंटर निकालेंगे, ये देखिए। अब दोनों साइड से देखिए हाफ हाफ इंच लेंगे। तो ये हाफ इंच हमारा चला गया कटिंग में। फिर जब इसकी सिलाई करेंगे तो हाफ इंच सिलाई में जाएगा, हाफ इंच ऊपर की साइड सिलाई में जाएगा, हाफ इंच कटिंग में जाएगा और हाफ इंच हमारी ऊपर की कटोरी का मार्जिन रहेगा फ्रेंड। तो देखिए हमने जो हाफ इंच की मार्किंग लगाई थी नीचे की साइड, उसी लाइन पे हमने देखिए बेल्ट को रखा है और बेल्ट के शेप को उतार लेना है फ्रेंड्स। ये देखिए अब यहाँ से हाफ इंच मार्जिन का मार्क कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए डेढ़ इंच का मार्जिन हमारा जो था पूरा कंप्लीट हो गया है। डेढ़ इंच नहीं था फ्रेंड, दो इंच बल्कि था, क्योंकि डेढ़ इंच हमने ऊपर की साइड लिया था और हाफ इंच नीचे की साइड लिया था। इस तरह से हमारा दो इंच का मार्जिन इसमें कंप्लीट हो गया है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हमने कटोरी का दूसरा पार्ट भी कट कर लिया, सेंटर पे कट लगा लिया फ्रेंड। और इस पर मार्क चाक से मार्क लगा लेंगे कौन सा साइड हमारे ऊपर का और कौन सा नीचे का है, ताकि सिलाई करते समय हमारा पार्ट उल्टा ना हो। तो देखिए यहाँ पे हमने फ्रंट पार्ट की कटिंग कंप्लीट कर ली लाइनिंग पे, ये देखिए इस तरह से। अब सारे पार्ट को देखिए हम अपने मेन कपड़े पे कट कर लेंगे। तो हमने देखिए इस तरह से कपड़े को टू फोल्ड करके रखना है और सारे पार्ट को इस तरह से रख लेना है फ्रेंड्स। और कपड़े को थोड़ा बढ़ाते हुए हम सारे पार्ट को कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से करके हमने सारे पार्ट को अपने मेन कपड़े पे भी कट कर लिया है फ्रेंड्स।
तो अब देखिए अब क्या करेंगे, अब अपने स्लीव की कटिंग करेंगे। तो ये स्लीव इस समय ट्रेंड में चल रहा है फ्रेंड्स। तो चलिए स्लीव की कटिंग कर लेते हैं। स्लीव पे हमने लाइनिंग नहीं लगानी है, हमारे पास जो कपड़ा बचा है उसी में स्लीव की कटिंग करेंगे। तो देखिए मैंने कपड़े को इस तरह से पहले टू फोल्ड किया, फिर इसे इस तरह से फोर फोल्ड करेंगे फ्रेंड्स। फोर फोल्ड हम करेंगे चेस्ट का चौथाई लेके। तो हमने देखिए साढ़े आठ इंच पे फोर फोल्ड कर लिया है और स्लीव की लेंथ साढ़े नौ इंच ली है फ्रेंड्स। ये देखिए अब तीन इंच पे एक लाइन और मार्क करेंगे। एल्बो स्लीव है फ्रेंड्स, इसलिए हमने यहाँ पे देखिए तीन इंच पे लाइन को मार्क किया है। अब नीचे की साइड देखिए दो इंच का मार्जिन छोड़ देंगे। ये देखिए ऊपर की साइड डेढ़ इंच इस तरह से छोड़ेंगे और ये देखिए इस तरह से करके स्लीव का शेप देंगे फ्रेंड्स। ये देखिए, तो आप चाहे इसे सीधा रखें या फिर तिरछी मार्किंग लगाएं, तो आप दोनों तरह से स्लीव परफेक्ट ही आती है फ्रेंड्स। ये देखिए स्लीव राउंड यहाँ पे नौ इंच है, उसका आ, हम हाफ लेंगे साढ़े चार इंच, दो इंच का मार्जिन यहाँ पे भी रखेंगे। ये देखिए अब हम कटिंग और फिटिंग की लाइन को मार्क कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हल्का सा हमारा कपड़ा कम पड़ रहा है फ्रेंड, इस पर हम जोड़ लगा लेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो हम अपनी स्लीव में डिज़ाइन बनाएंगे, puff sleeve बनाएंगे, इसके लिए पाँच इंच ऊपर हमने एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है। आपके पास जितना कपड़ा, आप जितना इसमें पफ डालना चाहते हो, चुनट डालना चाहते हो, उतना बढ़ा सकते हैं। दस से बारह इंच तक भी बढ़ा सकते हैं फ्रेंड। देखिए जहाँ पे हमारा तैयार आर्म होल है उसको इस तरह से हाफ करेंगे और यहीं से हम एक बॉक्स बना लेंगे जो हमने पाँच इंच लेंथ एक्स्ट्रा ली है स्लीव की, ये puff sleeve बनाने के लिए इसका हमने बॉक्स बना लेना है। और अब देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमने इसका शेप देना है। तो बहुत ही आसान तरीके से आप इस स्लीव को बना सकते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से हमने इसका शेप दे देना है। इस तरह से मार्किंग कर लेनी है। ये देखिए तो यहाँ से जो हमने पाँच इंच एक्स्ट्रा लिया था वहाँ पे पहले इस तरह से मार्क को डार्क कर लेंगे, यहीं से अपनी चुनौती डालेंगे इसमें। और अब देखिए कटिंग कर लेनी है। तो हम आप चाहे तो इसे इसे सीधा रख सकते हैं फ्रेंड्स, आप चाहे तो तिरछी मार्किंग करके कटिंग करें, क्योंकि हम हमेशा तिरछी मार्किंग पे कट करते हैं, हमारी आदत इसी तरह से फ्रेंड, और हमारा ब्लाउज भी सही से बैठता है। आपको जैसा सही लगे आप उस तरह से कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे इसे हम इस तरह से कट कर लेंगे। तो आपको जैसा सही लगे फ्रेंड उस तरह से कट करिएगा। और अब देखिए यहाँ पे हम कट लगा लेंगे ताकि हमको पता चले कि इसे हमको प्लेट्स डालनी है। ये देखिए इसको कट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड जो जोड़ लगाना बाद में सिलाई करते समय जोड़ लगा लेंगे। तो इस तरह से हमारी स्लीव भी कट के कंप्लीट हो गई, सारी कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है फ्रेंड। स्टिचिंग की वीडियो हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर भी कर लीजिएगा फ्रेंड। Thank you.